हेलो दोस्तों, नमस्कार। एजुकेशन अड्डा चैनल में आपका स्वागत है। आज है 24 अप्रैल 2020। 24 अप्रैल 2020 से chhattisgarh daily current affairs से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं सारे क्वेश्चन के बारे में डिटेल से discuss karenge और हर क्वेश्चन से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बताऊंगा, तो आप video को पूरा ध्यान से देखिए। आज का पीडीएफ video के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों लाइक गया बाहर में, सब्सक्राइब गया तेल लेने, आप डायरेक्टली video देखिए। chhattisgarh daily current affair session का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में chhattisgarh सरकार ने धान के समर्थन मूल्य का अंतर राशि छः सौ पचासी रुपये को मई माह में वितरित किया जाएगा। यह राशि किस योजना के तहत वितरित की जाएगी? इसका सही answer option first Rajiv Gandhi Kisan Nyay Yojana. Question का स्पष्टीकरण देखते हैं। chhattisgarh के किसानों को के लिए खुशखबरी। chhattisgarh के किसानों को मई से धान के समर्थन मूल्य का अंतर राशि मिलेगी। छः सौ पचासी रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से दिया जाएगा। राजीव गांधी किसान न्याय योजना के तहत किसानों को यह राशि दी जाएगी। धान के समर्थन मूल्य के अंतर को राजीव गांधी किसान न्याय योजना के तहत दिया जाएगा। तो आप राजीव गांधी किसान न्याय योजना के बारे में जानिए। इसका शुरुआत मार्च तीन मार्च 2020 से किया गया है। chhattisgarh सरकार द्वारा दूसरा बजट वर्ष 2021-20 के मंगलवार को पेश हुआ। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने बतौर वित्त मंत्री की सदन में बजट पेश करते हुए धान किसानों के मुद्दे पर केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए कहा, केंद्र सरकार ने कहा है कि किसानों को बोनस नहीं दे सकते, लेकिन हम अपने राज्य के किसानों को धान मूल्य पच्चीस सौ रुपये क्विंटल देने के लिए प्रतिबद्ध हैं। राजीव गांधी किसान न्याय योजना के लिए बजट में इक्यावन सौ करोड़ रुपए का प्रावधान। उन्होंने कहा कि समर्थन मूल्य और खरीदी के अंतर की राशि को राजीव गांधी किसान न्याय योजना के अंतर्गत हम राज्यों के किसानों को देंगे। राहुल गांधी ने लोकसभा चुनाव से पहले इस योजना का जिक्र किया था। मुख्यमंत्री ने कहा कि राजीव गांधी किसान न्याय योजना के लिए बजट में इक्यावन सौ करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। उन्होंने कहा कि किसानों का हित में सर्वोपरि है। मुख्यमंत्री ने बताया कि राज्य सरकार ने सत्रह लाख चौंतीस हजार किसानों का कर्ज माफ किया है। उन्होंने बस्तर में कुपोषण से जंग लड़ने के लिए परिवारों को गुड़ और चना देने की घोषणा की है। इसके लिए बजट में एक सौ इकहत्तर करोड़ रुपया का प्रावधान किया गया है।
Chhattisgarh daily current affair session का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में छत्तीसगढ़ के किस जिले में एक महीने से कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन संक्रमण के मामले सामने नहीं आने के कारण ग्रीन जोन में शामिल किया है? इसका सही आंसर ऑप्शन फोर दुर्ग जिले। दुर्ग जिले को अब ग्रीन जोन में शामिल किया है। इस तरह छत्तीसगढ़ राज्य में 24 जिले ग्रीन जोन में शामिल हो चुके हैं। अभी तीन ऑरेंज जेल ऑरेंज जोन में है और एक रेड जोन में है एक जिला। कोरबा जिले को रेड जोन में रखा गया है, बाकी राजनांदगांव, बिलासपुर और रायपुर तीनों को ऑरेंज जोन में रखा गया है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। महीने भर में नहीं मिला कोरोना पॉजिटिव मरीज, ग्रीन जोन में आया दुर्ग। कोरोना के लिहाज से दुर्ग जिला ग्रीन बेल्ट जोन में आ चुका है। राहत की बात है कि लेकिन अब खतरा टल गया है ऐसा नहीं है। स्थिति और खतरे की आकांक्षाओं को देखते हुए लॉकडाउन के कुछ नियमों का को शिथिल किया गया है तो कुछ नियमों में कड़ाई का पालन कराया जा रहा है। दुर्ग जिले के कलेक्टर अंकित आनंद ने स्पष्ट किया है कि भिलाई में पहला पॉजिटिव आने के बाद अट्ठाईस दिन के अंतराल दूसरा पॉजिटिव केस सामने नहीं आया। नहीं आने से लॉकडाउन के नियमों में छूट दी गई है। साथ ही उन्होंने कहा कि नियमों का उल्लंघन करने पर यह प्रशासन सख्ती से पेश आएगा। यह क्वेश्चन दुर्ग जिले से संबंधित है, तो आप दुर्ग जिले के बारे में जानिए। छत्तीसगढ़ के मैप में देखिए, यह है दुर्ग। दुर्ग जिले का गठन 1906 में हुआ था। दुर्ग जिले का जिला मुख्यालय दुर्ग है। शिवनाथ नदी के किनारे दुर्ग बसा है। शिवनाथ नदी प्रदेश में बहने वाली सबसे लंबी नदी है, जिसकी लंबाई 290 किलोमीटर है। दुर्ग जिला प्रदेश में सर्वाधिक साक्षर जिला है। दुर्ग जिले में स्वर्गीय हेमचंद विश्वविद्यालय दुर्ग है। यहाँ पर नागपुर जैन तीर्थंकर तेईसवें के पार्थ पार्श्वनाथ की मंदिर है। सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला भी दुर्ग है। प्रदेश का दूसरा सबसे जो छोटा जिला भी दुर्ग है। दुर्ग में भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना 1955 में किया गया था। भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना द्वितीय पंचवर्षीय योजना के काल में किया गया था। भिलाई को स्टील सिटी, ज्ञान की राजधानी तथा छत्तीसगढ़ की आर्थिक राजधानी भी कहा जाता है। दुर्ग जिले में प्रदेश का पहला सीमेंट संयंत्र जामुल की स्थापना 1955 में किया गया था। दुर्ग जिले में औद्योगिक विकास केंद्र बोराई है।
Chhattisgarh state industrial development corporation का औद्योगिक प्रांतीय कार्यालय दुर्ग में है। मुख्य खनिज चूना पत्थर जो प्रायः नंदनी कुंदनी पहाड़ से खनन किया जाता है, दुर्ग जिले में है। कामधेनु विश्वविद्यालय, जिसका नाम हाल ही में राज्य सरकार ने बदलकर वासुदेव चंद्राकर कामधेनु विश्वविद्यालय रखा गया है। यह प्रदेश का प्रथम पशु चिकित्सा एवं पशुपालन महाविद्यालय अंजोरा दुर्ग में है। भिलाई सॉफ्टवेयर एवं टेक्नोलॉजी पार्क है। दुर्ग जिले में मैत्री गार्डन है, जिसे रूस और भारत की मित्रता का प्रतीक माना जाता है। दुर्ग जिले में धर्म रजी मोराराजी फर्टिलाइजर कंपनी कुम्हारी दुर्ग जिले में है। वन क्षेत्रफल तथा प्रतिशत की दृष्टि में यह प्रदेश में सबसे कम वन क्षेत्रफल तथा प्रतिशत वाला जिला दुर्ग है। Chhattisgarh daily current affair session का हमारा तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने कितने फ्लैगशिप योजनाओं को ऑनलाइन मॉनिटरिंग करने की फैसला किया है? इसका सही आंसर ऑप्शन थर्ड, पांच योजनाओं को फ्लैगशिप ऑनलाइन मॉनिटरिंग करने की फैसला की है। यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है, यह फ्लैगशिप है। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। पांच फ्लैगशिप योजनाओं को सीएम भूपेश बघेल करेंगे ऑनलाइन मॉनिटरिंग। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने अपने काम का तरीका बदलने का फैसला किया है। अब वे अपने निवास और दफ्तर के डैशबोर्ड से अपनी सरकार की योजनाओं को ऑनलाइन मॉनिटरिंग करेंगे। राज्य की प्रमुख पांच फ्लैगशिप योजनाओं को मॉनिटरिंग मुख्यमंत्री कार्यालय की वेबसाइट पर ऑनलाइन करेंगे। मुख्यमंत्री ने प्रारंभिक तौर पर नरवा, गरवा, घुरवा, बाड़ी, मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान, मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक योजना, मुख्यमंत्री शहरी स्लम अस्पताल योजना, मुख्यमंत्री वार्ड कार्यालय योजनाओं को शामिल करने का निर्देश दिए हैं। Chhattisgarh daily current affair session का हमारा चौथा क्वेश्चन है, हाल ही में मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन संक्रमण की रोकथाम के लिए प्रदेश के कितने जिलों को 25-25 लाख रुपए की सहायता राशि देने की घोषणा की है? इसका सही आंसर ऑप्शन फर्स्ट है, सभी जिलों को। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। छत्तीसगढ़ मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कोविड नाइन्टीन संक्रमण के रोकथाम के लिए प्रत्येक जिले को 25-25 लाख रुपए की आर्थिक सहायता की घोषणा की है। इसके अंतर्गत मुख्यमंत्री राहत कोष से सात करोड़ रुपए की मंजूरी प्रदान की गई है।
इस क्वेश्चन में जैसे निम्न ऑप्शन है, अब ऑप्शन के बारे में जानिए। इसमें है राज्य के सभी नक्सल प्रभावित जिले। वर्तमान में छत्तीसगढ़ राज्य के चौदह जिले नक्सल प्रभावित जिले हैं। छत्तीसगढ़ राज्य के सभी भू आवेष्टित जिले, जैसे वर्तमान में छत्तीसगढ़ में दस भू आवेष्टित जिले हैं। यहाँ पर सबसे न्यूनतम भू आवेष्टित जिले बिलासपुर जिला बना है, क्योंकि बिलासपुर जिले से विभाजन कर गौरेला, पेंड्रा, मरवाही जिले बनाया गया है, जिसके कारण अब वर्तमान में भू आवेष्टित जिले की संख्या दस हो गई है। यहाँ पर राज्य के सभी अंतर्राज्यीय जिले, तो वर्तमान में छत्तीसगढ़ में अंतर्राज्यीय जिले की संख्या अट्ठारह है। अंतर्जा अंतर्राज्यीय जिले उस जिले को कहते हैं जो भारत के अन्य राज्यों से सीमा साझा करती है। छत्तीसगढ़ के मैप में देखिए भू आवेष्टित जिले जैसे यहाँ पर है सरगुजा, कोरबा, जांजगीर चांपा, बलौदा बाजार, बेमेतरा, दुर्गा, बालोद, रायपुर और यहाँ पर ये बिलासपुर नया बना है भू आवेष्टित जिला। फिर यहाँ पर जैसे दंतेवाड़ा है, ये भी भू भू आवेष्टित जिला है। साथ ही यहाँ पर जैसे गरियाबंद, महासमुंद, रायगढ़, धमतरी, कोंडागांव, बस्तर आदि उड़ीसा राज्य से स्पष्ट करता है। इसी प्रकार यहाँ भी जैसे राजनांदगांव है, नारायणपुर, कांकेर, नारायणपुर, बीजापुर, ये भी महाराष्ट्र से साझा सीमा साझा करते हैं। इस प्रकार कुल अठ अठारह जिले हैं जो भारत के अन्य राज्यों के साथ सीमा करती है, सीमा साझा करती है। तो इसे अंतर्राज्यीय जिला भी कहा जाता है। Chhattisgarh daily current affair का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।